लो दोस्तों मैं आपका दोस्त आरसके आपका मेरे चैनल राजिंग इंडिया में बहुत स्वागत है आज हम आपको इंडिया और नुजुलेंड के बीच खेला गया दूसरा बंडे मैच का हाईलाइट बताने जा रहा हूं वीडियो को लाज तक देखें टीम इंडिया कप्तां बिराट कोली ने दौस जितकर बैटिंग करने के पैश्टा लेट टीम इंडिया के प्लेइंग इलेबन रोजी सर्मा, सिर्कर्दबन, बिराट कोली, राइटू, केदार जाधव, एमर्जोनी, बुबनेश्वर, सम्मी, विजैसंकर, और चहल, वही निजलेंड टीम के प्लेइंग इलेबन, गुप्तिल, मुन्रो, बिलेमशन, टेलर, लाथम, हेंडरी, ग्रैंडो, सोडी, प्रभुशन, वोल्ट, विरिस्वेल, भारत के स्वामी बलेबाज रोईस सर्मा और धवन पारी की सुबात की, वही निजलेंड के प पर रोईत ने फुर्गुशन के गेंद पर शक्का माल कर अपना अर्थिस्वा अर्षतक पूरा की और साथ में ही चौधवी सतक्या सर्जारी पूरी की, उसके बाद धवन ने भी इस्वे ओबर के चौथी गेंद पर अपना सर्थिस्वा हाप संज्योरी पूरी की, दोनों पाद के कप्तान पिराट कोली क्रीच पर आये और रोईत के साथ 18 रन की साज़ेतारी की, इसके बाद रोईत दिस्वे गोबर के तिसरी गेंद पे 87 रन के स्कोर में हाट हो गए हैं, रोईत की इस पारी में 9-4 और 3 ठके जड़े, पिराट कोली और अपायतु राटू को बड़ी पारी में पिरवट नहीं कर पाये, पिराट 43 और राटू 47 रन मनाए, दोनों अर्थ सब्तक से चुप गए हैं, अंत की ओबर में MS धोनी और केतार जाधा ने तावर तोड़ बल्लेबाजी की और दोनों ने मात्र 26 गंद में रेबर रन की साज़ेतारी निभाई, MS जोनी ने 33 गंद में 48 रन पड़ाएं, वही जादम ने 10 गंद में 22 रन मनाए, भारत ने पूरे 50 और में 4 पिकेट कोकर 324 रन का विसाल स्कोर पड़ा किया निजलेंड के सामने एक पाहाड जैसा 325 रन का विसाल स्कोर था, निजलेंड की पाहारी की सुवाद, स्लामी बल्लेबाज, मार्टिन गुप्टिल और मुंडो ने की, वही टीम इंडिया की परमुक गंदवाज, उमनेस्पर ने एक बार फिर से गंदवाजी की कमान संबा निजलेंड के कप्तान गेंड बीच पे आएं और आते ही तावर थोड़ बल्लेबाजी की पाहाड जाली, उमनेस्पर की पहली गेंद पर गुप्टिल रॉनाट होने से बच गए, उमनेस्पर की पाहारी की पाचवी ओबर ये छटी बॉल पर उमनेस्पर ने गुप्टिल को ओड कर निजलेंड को पहला जटका दी, एक बाद फिर निजलेंड के इसलामी बल्लेबाज एक लंबा सज़दारी बनाने में असफल रहें और सिर्फ तेश रन पर पहला विकेट गवादी, इसके बाद निजलेंड के कप्तान गेंड बिलियंसन बीच पे आएं और आते तोड कर हाथ को एक संदार सफलता दिलाई, निजलेंड के दपतान के इन बिलियंसन के आउट होने के बाद रौस्टेलर ग्रीच पे आये, रौस्टेलर और मुंडरो के बीच परनप रहें सहज़दारी को चाहल ने तोड कर निजलेंड को तिसरा जटका दिया, चाहल ने म मुन्रो को ल्पी डवलू ओट की मुन्रो के ओठ होने के बाद क्रीज पे टॉम लाथम आए रोज टेलर भी कुछ खास नहें कर पाएं और सिर्फ पाइसन बनाकर जादव का सिगार बने क्रिदार जादव की गेंद पर बोनी के दुआरा एक लाजवाव स्टंपिंग कर टेलर की पारिक को स्माप कर दिया रोज ट्रोर का ओठ होने के बाद क्रीज पर हेंडरी आएं 25 ओवर के तिसरी गेंद पर कुल्दीप ने लौथम को लपीड़ डवलू कर न्यूज लैंड की आधिप टीम को पाविलियन भेज दिया एक वर फिर से कुल्दीप की फिरकी में आकर निर्जी लैंड जक्सुट्यासटन पर आठ विकेट गवादी नॉम्मा विकेट के लिए प्रेस्विल और फर्गुसन के पीच अंठावन रन की सहिजदारी हुई इस विक प्रेस्विल ने अपने ओडियाई करियर का पहला हाप संच्यूरी लगाई इस सहितारी को गुनेसवर ने तोड़ी पर गुसन को ओड़ कर चाहल ने नुजी लैंड की पारी को समाप्त कर दी और सकेंड ओडियाई को भारत ने 90 रन से जिद लिया यह भारत की सबसे बड़ी जीत है नुजी लैंड में रनों की अंतराल से नुजी लैंड की तरफ से सरवादीक ग्रेस्विल संतामन रन बनाए वही कुल्जीप ने इस स्रीज में लगतार दूसरी बार चार बिकट जटके पुमनिस्वर और चाहल दोदो बिकट जटके वही सैमे और चादव देगक बिकट जटके मैच के हीरो रोई सर्मा को वाइन अप्ट इमैच से समानित किया गया दोस्तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर जरूर करें